नमस्ते जी मेरा नाम धार्वी पोपट है मैं गुज्रात एमदाबाद के ग्लोबल मेशन इंटरनेशनल स्कूल संसकार धाम के कच्छा ग्यारवी कॉमर्स की छात्रा हूँ श्रीमान इस कोरोना काई में उद्योग, व्यापार, सरकार को भी तकलीफ आई होगी लेकिन क्या आपने सोचा है कि विद्यार्थियों को क्या तकलीफ आई सर इस संकट को मैं अपने जीवन में किस रूप में याद रखू ऐसा लगता है कि हम चात्रों का एक साल मिरार तक हो गया हूँ मेरी जगह आप होते तो क्या करते आपका मार्क दर्शन हमें दिशा देगा धन्यवाद धार्वी आपका छोटा भाई है बड़ा भाई छोटा भाई कोई है गर में है जोटी बैन है खोटी बैने हाच्छ जी सर्टी बैन को ऐसे ही डारती हो जैसे कह रहे ती नई सर्फ ऐसे आखेख खोल करके बोल जहीं थी अजा सावर्म भाट आप पहले आई ती का ज़ग पहली बार आई तो परस्ट आए महाच परस्टाइम आया हुँआ हो यह हो अच्छा तो छे साल से रह रही हो और आपको कभी मन नहीं कर गया कि भारत की आजादी का इतना महत्व पुन स्थान वहां कभी जाना चाहिए आज तो सुबे से आ गए होंगे आप लोग जी सर बलकुल तो आपने देखा कि आज सब चीजे देखी क्या हां सर देखी मन को शां देखिए जा करके अपने संस्कारदाम के दोस्तों को भी कहो कि साबर्मति आश्रम जाना चाहिए और अपने परिवार और मित्रों के भी कहो कि साबर्मति आश्रम जाना चाहिए और वहां के शांति का अनुभव करना चाहिए कुछ पल मौन कुछ पल मौन वहां बैठना च देखिया आपकी बाद बिल्कुल सही है जहां तक कोरोना का प्रश्णा है मैं तो इसे इस रुप में देखता हूं कि जो गल्ती आपने नहीं की उसका खामियाजा आपको उठाना पड़ा यह आपके लिए जीवन की एक सीख है कि कई बार जीवन में बहुत कुछ अचानक घड़ता है और कल्पनिय घड़ता है और इन घटनाओं पर आपका कोई नियंत्रन नहीं होता है कोरोना में भी हम कह सकते हैं कि बच्चों का युवाओं का जो नुक्सान हुआ है वो बहुत बड़ा है बच्पन के लिए तो एक साल का नुक्सान बड़ी इमारत की नीव में एक खालीपन जैसा है इस कमी को भरना आसान नहीं है स्कूल एज मतलब हसना खेलना मिट्टी में खेलना मिट्टी उचालना गर्मी सर्दी बरसाथ हर चीज का आनंद दोस्तों के साथ क्लासरूम में टीचर के साथ गप्पे मारना बाते करना घर की छोटी से भी घटना चारो दोर एक दम से बता देना उनके भीच रहे हैं यह सब जीवन की विकास यात्रा के लिए बहुत अनिवारी होता है इन सब चीजों से आप सहज ही कितना कुछ सिख सकते हैं आपको भी लबता ही होगा कोरोना काल के पहले का समय आप याद करते होंगे तो सोचते होंगे कि कितना कुछ मिस किया है लेकिन कॉरोना काल में अगर काफी कुछ खोया है तो बहुत कुछ पाया भी है कॉरोना की सबसे पहली सीख तो यही है कि आपने जिस चीज को जिन जिन लोगों को मिस किया उनकी आपके जीवन में कितनी बड़ी भूमिका है यह इस कॉरोना काल में ज्यादा पता चला है आपको इस बात का एसास हुआ कि कि किसी को भी फोर ग्रांटे नहीं लेना चाहिए खेल कुद हो स्कूल में फिजिकल क्लासीज हो या फिर आपके घर के पास सबजी बेचने वाले कपड़े प्रेस करने वाले पास के बाजार के दुखानदार जिन लोगों को जिन बातों को आपने रूटीन समझ लिया था उनका जब मिश करते हैं तब उनका सब का महत्वा हम सब को अनुभव होता है आपको भी पता चला है इसलिए इस दिशा में आपको लगातार जागरुक रहना चाहिए और लाइफ लॉंग इस लेशन को याद क्सक्राइब करोणा के बाद भी इन चीजों की उपेक्षा नहीं करनी चाहिए वहीं आपको यह भी याद रहना चाहिए जीवन को सच्चे अर्थ में जीने के लिए कितनी कम चीजों की जरुब होती है दूसरा, इस एक साल में आपको कही न कही जाने अंजाने में आपको खुद के भीतर जौकने का, खुद को जानने का एक अवसर भी मिला होगा कोरोना काल में एक और बात ये भी हुई है कि हमने अपने परिवार में एक दूसरे को जादा नजदिकी से समझा है कोरोना ने social distancing के लिए मजबूर किया लेकिन परिवारों में emotional burning को भी इसने मजबूर किया है कोरोना कान ने ये भी दिखाया है कि एक संयुक्तव परिवार की ताकत क्या होती है घर के बच्चों के जीवन निर्मान में उनका कितना रोल होता है मैं चाहूंगा कि सोचल साइंस के लोग हमारी उनिवर्सिटी इस पर रिशेज करें कोरोना काल के फैमिली लाइप पर स्टडी करें कैसे इस संकर से मुकाबला करने में संयुक्त परिवार ने समाज को ताकत दी इस पहलू को खंगाले कोरोना आने के बाद ये जो आईरुवेदिक काढ़ा, पौश्टिक भोजन, साफ सफाई, इम्मूनिटी ऐसे अनेक महत्वपुन विश्यों पर हम सब का ध्यान गया है इन सब के लिए लोगों ने जो जो किया वो अगर पहले से करते आ रहे होते तो शायद परेशानी इससे भी कम होती, लेकिन अच्छा है, अब ये बढ़लाव लोगों ने अपने जीवन में सामिल कर लिया है और इसलिए मैं ये ही कहूँगा, ये बहुत बड़ी बात है कि परिवार के बच्चे ऐसे गंबीर पहलों पर सोच रहे हैं, बात कर रहे हैं धन्यवाद बेटा, धन्यवाद